Hello friend, welcome to my channel GRAVYgalli. भाई अब व्रत में चाय तो पीते ही हैं, तो क्यों ना साथ में हम व्रत में खाने वाले कुकीज़ भी बना लें। तो चलिए आप देखिए मेरे साथ इसकी रेसिपी, करते हैं इसकी तैयारी। फ्रेंड, ये मैंने हाफ कप देसी घी लिया है। आप अनसॉल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं इस देसी घी की जगह। दोनों ही अच्छे हैं, आप दोनों से ही रेसिपी ट्राई कर सकते हैं।
और यहाँ मैंने ले लिया है हाफ़ कप ही पिसा हुआ चीनी, जिसको मैंने मिक्सी में पाउडर कर लिया था। और अब हम इसको वायर विस्कर से इसको इतना बीट करेंगे, इतना अच्छे से मिक्स करेंगे कि ये एक क्रीमी सा टेक्सचर बन जाए। तो आप इसको हाथ से भी बीट कर सकते हैं। आप चाहे तो जो मिक्सचर होता है उससे भी, मिक्सर से भी बीट कर सकते हैं। इतने हम कर लेंगे तैयारी इसको बेक करने की। यहाँ मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई में नमक डाल के गर्म होने रख दिया है। और ये देखिए, ये भी हमारा जो है मिक्सचर बीट हो चुका है, जो देसी घी और चीनी मैंने मिक्स किए थे। ये देखिए क्रीमी टेक्सचर आ गया है, बिल्कुल वाइट हो गया है देसी घी और शुगर मिलके। और इसको बहुत अच्छे से फोमी सा एक टेक्सचर बना के बीट कर लेना है। ये मैंने मैंने ले ली है छः से सात कार्डिमम, इसका हमने पाउडर बना लिया है। और साथ ही मैंने ले लिया है डेसिकेटेड कोकोनट, ये मैंने हाफ कप लिया है। आप चाहें तो इसका रेशियो कम ज़्यादा कर सकते हैं।
फ्रेंड, ये जो आटा है ये मैंने sama ke chawal, सिंगाड़ा और राजगिरी का आटा मिक्स करके लिया है एक कप। तो ये तीन तरह के मैंने इसमें आटे मिलाए हैं। और आप चाहें तो खाली राजगिरी का आटा या फिर फरारी आटा भी यूज़ कर सकते हैं।
अब हम इसको भी डाल के और ऐड कर देंगे अच्छे से, और इसको भी मिला के एक डो जैसा तैयार कर लेंगे। ये भी हमें एक सॉफ्ट और एक क्रीमी सा टेक्सचर हो जाए। अगर आपको घी कम लगे तो आप थोड़ा सा घी और ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये अच्छे से बाइंड होना चाहिए। अब हम साथ ही कर लेंगे एक प्लेट को ग्रीस, इसको साइड रखेंगे। और ये जो मिक्सचर था इसके हम बना लेंगे इस तरह से छोटे-छोटे बॉल्स। आप अपनी मनपसंद शेप इनको दे सकते हैं। और इसको हम एक प्लेट में रख लेंगे। ये फ्रेंड्स हमारा जो नमक डाल के हमने कढ़ाई रेडी करी थी, इसको करीब सात मिनट हो गए हैं, ये बिल्कुल रेडी हो गई है। और अब हम इसमें एक स्टैंड रख देंगे, आप चाहे तो उल्टी कटोरी भी रख सकते हैं। और ये बिल्कुल रेडी है हमारे बॉल्स। अब हम इसको इसके ऊपर लगा देंगे कटे हुए काजू और बादाम। आप चाहें तो खरबूजे के बीज भी लगा सकते हैं और पिस्ते भी लगा सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। और अगर आपको इसको माइक्रोवेव में या कन्वेक्शन पे इसको अगर आपको बेक करना है तो प्री हीट ओवन में, जो कि 180 डिग्री पे प्री हीटेड ओवन में आपको इसको 180 डिग्री पे 15 से 20 मिनट के लिए बेक कर लेना है।
चलिए अब हम इसको कढ़ाई में कर देते हैं सेट और इसको रख देते हैं हम इधर। ये मैंने ढक्कन से कवर कर दिया है फ्रेंड। अगर आप मेटल का ढक्कन यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि मेटल जल्दी गर्म होके इनको ऊपर से भी अच्छे से सेक देगा। इसको बनाने के लिए हमें करीब 20 से 25 मिनट लगेंगे। बिल्कुल मीडियम इसको गैस पे हमें सेकना है और आप बीच में एक बार चेक भी कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, ये तो मेरी तैयार हो गई हैं। इसको 20 से 22 मिनट लगे हैं, बिल्कुल रेडी हैं। अब हम इसको गैस बंद करने के बाद ऐसे ही पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब हम इसमें से इसको उठाएँगे और ये मैंने प्लेट में सजा दी हैं फ्रेंड्स। मेरा बेटा दो तीन उठा के खा भी गया इसमें से। और <laughs> अभी आप भी इसको ऐसे ही बनाइए और इनको व्रत में खा के आप Enjoy कीजिए। और इसको आप नॉर्मल टी टाइम के लिए भी बना सकते हैं।
आप इस तरह से कोई किसी भी तरह के कुकीज़ बना सकते हैं। आप चाहें तो जीरा कुकीज़ बना सकते हैं और उसमें आपको थोड़ी सी शुगर कम कर देनी है बस, और कुछ भी नहीं है। और बाकी आप इसको चेरी वाले भी बना सकते हैं जिसमें हम लोग टूटी फ्रूटी डालते हैं।